दोस्तों Hssc CET Group D में पोस्ट प्रेफरेंस जो है दोस्तों किस प्रकार से आपने डालनी है, इसको लेकर जो है दोस्तों आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं। Step By Step जो है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाएगा कि पोस्ट प्रेफरेंस आप जो है किस प्रकार से डाल सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Yogi Smart. दोस्तों HSC के द्वारा जो है ग्रुप डी भर्ती को लेकर पोस्ट प्रेफरेंस जो है दोस्तों आपसे मांगी जा रही है। इसके लिए जो है दोस्तों पोर्टल ओपन हो चुका है आपका। अब जो है दोस्तों लगातार आपके कमेंट आ रहे हैं कि इस पर हम अपनी पोस्ट प्रेफरेंस को किस प्रकार से डाल सकते हैं और क्या ये पोस्ट प्रेफरेंस डालना ज़रूरी है। वीडियो को अंत तक दोस्तों ज़रूर देखना। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। सबसे पहले जो है दोस्तों आपने क्या करना है, जैसे ही आप दिए गए लिंक पर क्लिक करते हैं, ये टेलीग्राम चैनल पर भी है और इसको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। उसके बाद जो है दोस्तों इस प्रकार से आपके पास एक पेज ओपन होगा जिसमें यहाँ पर आपने लॉगिन आईडी डालनी है। लॉगिन आईडी डालने के बाद जो है दोस्तों आपने इस पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो आपके पास एक इस प्रकार से पेज ओपन होगा। हालांकि ये जो पेज है वो सभी का ओपन नहीं होगा, जिन्होंने करेक्शन जो की थी। अब ये जो पहले एक पोर्टल आया था जिसमें कैटेगरी, डेट ऑफ बर्थ और अपने जेंडर को जो कैंडिडेट एडिट कर चुके हैं उनके पास इस प्रकार से पेज आएगा। यहाँ पर जो है दोस्तों आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन आईडी, पासवर्ड, ये सभी आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। लेकिन जिन्होंने जो है यस अपने उसमें किसी प्रकार की कोई चेंज नहीं किया, यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी या फिर अपने जेंडर को चेंज नहीं किया, तो आपके पास ये वाला पेज ओपन होगा। नहीं तो लगभग कैंडिडेट के पास जो पहले जो हमने दिखाया था वो वाला पेज ओपन होगा। इसमें जो है दोस्तों आपने यहाँ पर अपने पासपोर्ट बनाना है, उसके बाद एक आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस प्रकार से लगभग कैंडिडेट के पास ये वाला ही देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर किसी कैंडिडेट ने कोई चेंज नहीं किया तो लेकिन उस कैंडिडेट ने एक बार उसको लॉगिन ज़रूर किया था, तो इस प्रकार से आपके पास एक पेज ओपन होगा। उसके बाद जो है दोस्तों नीचे जो लॉगिन वाला दिया गया था, जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक पेज ओपन होगा इस प्रकार से, जहाँ पर आपकी लॉगिन आईडी यहाँ पर आपको मेंशन मिलेगी ऊपर। उसके बाद जो है दोस्तों यस और नो के लिए भी, अब ये यस और नो किस किन कैंडिडेट को मिलेगा, यहाँ पर आपको यस और नो का ऑप्शन मिलेगा। ये वही है दोस्तों, अगर जिन्होंने पहले एडिट किया अपने फॉर्म को उन्होंने तो पहले से ऑलरेडी यस कर रखा है, लेकिन जिन्होंने ओपन ही नहीं किया था, जो मैंने दूसरा जो पेज दिखाया था, उनको यहाँ पर यस और नो करने का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद जो है दोस्तों क्या करना है आपने, इस लिंक के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके पास एक नया पेज ओपन होगा। इस प्रकार से जो है दोस्तों एक नया पेज ओपन आपके पास होगा, जिसमें आपके रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि application form, mobile number, gender, candidate का नाम, कैंडिडेट की डेट ऑफ बर्थ, कैंडिडेट की कैटेगरी, ये सभी आपको देखने को मिलेंगी। उसमें जो है दोस्तों यहाँ पर जैसे थोड़ा इसको नीचे करेंगे तो आपको यहाँ पर सभी 22 के 22 डिपार्टमेंट के नाम भी देखने को मिलेंगे। अब जो है दोस्तों आप अपने हिसाब से जो है दोस्तों इसमें प्रेफरेंस डाल सकते हैं कि भाई पहले पर किसको लेना चाहते हैं, दूसरे पर किसको लेना चाहते हैं, वो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। लेकिन कॉमन कैडर जो दिया गया है, जो सबसे ऊपर जो है कॉमन कैडर, इसमें सभी डिपार्टमेंट के सभी प्रकार के ग्रुप जो है इसमें हैं आपके। अब ये मान के चलो कि दोस्तों कि इन 22 में से अगर आपको नौकरी नहीं मिलती इन इक्कीस में से, और आपने कॉमन कैडर को भी सिलेक्ट किया हुआ तो HSSC अपने हिसाब से देगी। अब इसमें ये तो नहीं पूछा गया कि भाई आप बेलदार की करना चाहते हैं, आप पियोन की करना चाहते हैं, या फिर आप चौकीदार की करना चाहते हैं। तो इस प्रकार से HSSC ने न तो पोस्ट का नाम दिया है, ये केवल और केवल डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस मांगी जा रही है, न कि आपसे पोस्ट की प्रेफरेंस मांगी जा रही है। क्योंकि कई साथी ऐसे भी हैं जिन्होंने बेलदार की भर्ती, बेलदार के पद पर भर्ती होने के लिए ग्रुप डी का एग्ज़ाम दिया है, और काफ़ी ऐसे भी हैं जिन्होंने पियोन की भर्ती के लिए, भर्ती होने के लिए भी जो है ग्रुप डी का एग्ज़ाम दिया है। तो अब इसमें डिपार्टमेंट का नाम दिया गया है केवल और केवल, इसमें पोस्ट का नाम नहीं दिया गया। हालांकि सभी डिपार्टमेंट में अलग-अलग प्रकार की पोस्ट होती हैं वो ग्रुप डी की, इसलिए जो है यहाँ पर डिपार्टमेंट में जो है दोस्तों डिपार्टमेंट की बजाय यहाँ पर पोस्ट प्रेफरेंस डलवानी कैंडिडेट से और भी बेहतरीन रहता। अब जो है यहाँ पर डिपार्टमेंट का नाम दे दिया, केवल और केवल डिपार्टमेंट का नाम। अब उस डिपार्टमेंट में जो है क्या-क्या पद हैं, कौन-कौन से पद हैं, उनकी जानकारी भी नहीं दी, और ये भी नहीं बताया इसमें कि भाई किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसियाँ हैं। अब तो जो है दोस्तों आप ये पोस्ट प्रेफरेंस डालें या फिर ना डालें, कोई इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि कॉमन कैडर में जो है दोस्तों आपकी सभी वैकेंसियाँ हैं। और अब जो है HSSC अपने हिसाब से जो है दोस्तों आपको पोस्ट देगी।
रही बात है यस और नो के ऑप्शन की, यस के लिए भी जो है दोस्तों सभी कैंडिडेट इसको यस करेंगे जिनके 50% जनरल कैटेगरी में और 40% अदर कैटेगरी में अगर मार्क्स हैं तो सभी कैंडिडेट यस करेंगे। ये मान के चलो कि आपको 2-3 दिन बिजी करने के लिए जो है दोस्तों ये आपका पोर्टल ला दिया। इस पोर्टल का कोई मतलब नहीं है किसी प्रकार का कोई भी, क्योंकि अगर इसमें पोस्ट दी जाती तो फिर भी कुछ मतलब रहता। यहाँ पर तो डिपार्टमेंट का नाम दिया है, डिपार्टमेंट में ये भी नहीं बताया कि इस डिपार्टमेंट में ये ये वैकेंसियाँ हैं, और ये भी नहीं बताया टोटल वैकेंसियाँ कितनी हैं। आधा अधूरा काम ये आपका हो चुका है। उसके बाद जो है दोस्तों ये कैंडिडेट ने ऐसे ही सिलेक्ट कर लिए अपने हिसाब से, बाकी कुछ मतलब नहीं है दोस्तों कि आप पहले दूसरे पर कौन सा लगाएं, जो आपका मर्जी करे उस हिसाब से आप इसको लगा सकते हैं। ये तो है नहीं कि भाई जो आपने लगा दिया केवल आपको उसी डिपार्टमेंट में नौकरी मिलेगी, ये गारंटी वर्गी बात है दोस्तों। आपको उस डिपार्टमेंट में ये मान के चलो केवल और केवल 10% चांस हैं आपकी उस डिपार्टमेंट में नौकरी मिलने के, नहीं तो आपको ये नहीं पता रहेगा कि आप कौन से डिपार्टमेंट में किस पद पर भर्ती होंगे। उसके बाद जो है दोस्तों यस और नो जो है सभी को पता है दोस्तों, सभी कैंडिडेट जो सीईटी पास कैंडिडेट हैं वो भर्ती के लिए यस करेंगे। जो सीईटी ग्रुप सी में लग चुके हैं, जो कि आपकी भर्तियां हो चुकी हैं बारह-तेरह हज़ार पदों पर, ये सभी कैंडिडेट भी जो हैं दोस्तों यस करने वाले हैं। अब आप ये कहेंगे कि भाई यस क्यों कर रहे हैं, तो आप इन कैंडिडेट को भी अभी ये कन्फर्म नहीं हुआ कि आप नौकरी लग गए हैं, क्योंकि अभी कोर्ट का फैसला बाकी है। हो सकता है रिवाइज रिजल्ट सीईटी का हो जाए ग्रुप सी में, क्योंकि उसमें सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक की वेरिफिकेशन नहीं हुई। अगर वो नहीं होती है तो हो सकता है सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक को ख़त्म कर दिया जाए। अगर ख़त्म कर दिया जाएगा तो भाई फिर से आपका रिवाइज रिजल्ट जारी करना पड़ेगा, क्योंकि कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनके 5 नंबर जोड़ने के बाद क्वालिफाई किया कैंडिडेट ने, तो रिजल्ट पूरा का पूरा एक बार जो है दोस्तों चेंज हो जाएगा। तो अब जो कैंडिडेट लग चुके हैं उनको भी ये कन्फर्म नहीं है कि भाई तुम्हारी नौकरी सेफ है, इसलिए वो सभी कैंडिडेट भी इसमें यस और नो का ऑप्शन सेलेक्ट करने वाले हैं। ऐसे ही दोस्तों आप ये सब पोस्ट को सिलेक्ट करते हैं तो उस पर उसके बाद जो है एक नया पेज ओपन होगा इस प्रकार से। जो जो आपने पोस्ट डिपार्टमेंट प्रेफरेंस दी है उसकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ये वो लिस्ट है जो आपने अब सेलेक्ट की है। इसके बाद जो है दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद जो है दोस्तों जो आपके registered mobile number email ID है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे अपने कन्फर्म प्रेफरेंस फॉर्म के ऊपर क्लिक करना है और एक इस प्रकार से आपका पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको कि भाई आपकी जो डिपार्टमेंट की जो प्रेफरेंस है वो आपकी कन्फर्म हो चुकी है। यहाँ से अगर आप प्रिंट आउट इसका निकालना चाहते हैं तो आप इसको प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर फिर भी किसी को कोई भी डाउट रहता है डिपार्टमेंट प्रेफरेंस डालने को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से दोस्तों जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Yogi Smart.